नमस्कार, आप देख रहे हैं News24, मैं हूं विपनेश माथुर और 11 बजे की बुलेटिन की शुरुआत हम करते हैं इस वक्त की बड़ी खबरों के साथ। पहली बड़ी खबर आपकी टीवी स्क्रीन पर, संसद में INDIA गठबंधन ने बैठक की और विपक्ष ने सरकार को घेरने की रणनीति पर चर्चा की है। सरकार को कैसे घेरा जाए, विपक्ष लगातार इस पर रणनीति बना रहा है। INDIA ब्लॉक के नेताओं ने स्पीकर ओम बिरला से भी मुलाकात की। सदन चलाने और संविधान पर चर्चा की मांग विपक्ष के द्वारा उठाई गई है कि सदन को चलाने दिया जाए, चलने दिया जाए और संविधान पर चर्चा हो। और ये आरोप पक्ष विपक्ष दोनों एक दूसरे पर लगा रहे हैं। पॉलिटिकल एडिटर रमन कुमार इस खबर पर हमारे साथ मौजूद हैं। रमन, ये तो आरोप एक दूसरे पर लगाया जा रहा है। विपक्ष कह रहा है कि सरकार सदन नहीं चलने दे रही, सरकार कह रही है कि विपक्ष सदन नहीं चलने दे रहा। जो स्पीकर से मुलाकात की उससे क्या निकलकर सामने आया है?
देखिए विपनेश, मल्लिकार्जुन खड़गे के चैम्बर में INDIA गठबंधन में शामिल जितने भी राजनीतिक दल हैं उनकी बैठक हुई। उस बैठक में कांग्रेस पार्टी के पूर्व अध्यक्ष rahul gandhi भी शामिल थे और बीच का रास्ता निकालने की कोशिश हुई, क्योंकि लगातार सरकार की तरफ से दबाव बनाने की एक कोशिश हो रही है विपक्ष के ऊपर कि विपक्ष जो है सदन को नहीं चलने देना चाहता और लगातार जो है वो हंगामे करके तमाम जो राज्य के राज्य से जुड़े हुए मामले हैं उनको उठाने की वो कोशिश करता है। इसीलिए विपक्ष की तरफ से ये कहा जा रहा है कि संविधान की 75वीं वर्षगांठ पर जब सरकार की तरफ से इतना बड़ा कार्यक्रम आयोजित किया गया तो हम चाहते हैं कि संविधान के ऊपर चर्चा हो और 75वीं वर्षगांठ के मुद्दे पर ऊपर जो है संविधान के ऊपर चर्चा हो और चर्चा में तमाम बातों का जिक्र विपक्ष करने की रणनीति बना रहा है कि जो विपक्ष का मुद्दा है, जिस विपक्ष के जिस मुद्दे पर विपक्ष सरकार को घेरने की कोशिश कर रहा है, उन मुद्दों को संविधान पर चर्चा के दौरान वो उठाए और सरकार से इसका जवाब ले।
तो क्या रणनीति विपक्ष की तरफ से इस बैठक में बनाई गई है सरकार को घेरने की, और स्पीकर की तरफ से क्या आश्वासन मिला है इन मांगों को लेकर रमन?
देखिए, जब विपक्ष के विपक्ष में शामिल सांसदों ने लोकसभा स्पीकर से मुलाकात की तो लोकसभा स्पीकर ने उनकी बातों को ध्यान से सुना और कहा कि हम इस पर निर्णय लेंगे, क्योंकि लोकसभा स्पीकर इन तमाम मुद्दों पर सरकार से चर्चा करने के बाद ही कोई फैसला लेते हैं। अमूमन सरकार का रुख जानने की कोशिश की जाती है कि सरकार का रुख क्या है, क्या सरकार संविधान के ऊपर जो विपक्ष का प्रस्ताव है उस प्रस्ताव पर चर्चा के लिए सरकार तैयार है या नहीं है, क्योंकि ऐसा लगता है विपक्ष को उम्मीद है कि संविधान के ऊपर चर्चा करने से सरकार को भी कोई आपत्ति नहीं होगी और संविधान पर चर्चा के दौरान जो है विपक्ष उन तमाम मुद्दों पर अपनी बात रखेगा जिन मुद्दों पर वो लगातार चर्चा के लिए डिमांड करता रहा है।
जी, तो रमन, क्या संविधान पर चर्चा करना अब सरकार के लिए एक चिंता का विषय भी है? क्योंकि अब आप देख रहे हैं जितने भी ऑपोजिशन एमपी हैं वो हाथ में संविधान की कॉपी लेकर शपथ ले रहे हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी आते हैं, तो क्या है कि ये बड़ा चैलेंज है सरकार के लिए?
चैलेंज हो सकता है क्योंकि सरकार उन मुद्दों पर जो विवादित मुद्दे हैं उन मुद्दों पर चर्चा करने से बचना चाहती है, क्योंकि सरकार का ये कहना है कि इन तमाम मुद्दों पर चर्चा के लिए सदन उपयुक्त फोरम नहीं है और जो संभल का मामला हो या अजमेर शरीफ का मामला हो, ये तमाम मुद्दे विचाराधीन हैं या राज्य राज्यों से जुड़े हुए मामले हैं, उन मुद्दों पर यहाँ पे चर्चा करना संभव नहीं होगा। लेकिन सरकार पर इस बात को लेकर दबाव है कि संविधान पर चर्चा करने से वो बच नहीं सकती और इसीलिए विपक्ष ने ये मुद्दा चुना है कि संविधान के ऊपर चर्चा के दौरान उन तमाम मुद्दों पर वो चर्चा की शुरुआत करने की कोशिश करेगी जिन मुद्दों पर वो चर्चा चाहती है, सरकार से जवाब चाहती है और सरकार की तरफ से बड़े नेता चाहे अमित शाह हों या प्राइम मिनिस्टर हों उसका जवाब दें। ये विपक्ष की रणनीति है, विपक्ष की कोशिश है।
और ये कितनी कारगर साबित हो रही है, क्योंकि लोकसभा चुनाव में तो इसका फायदा हुआ, लेकिन हाल ही में आपने देखा विधानसभा चुनाव की बात करें या बाई इलेक्शन की बात करें, उसमें कोई खास फायदा मिलता हुआ अपोजिशन को नजर नहीं आया है।
देखिए, विपक्ष की तरफ से भी लगातार जो है उसमें फूट पड़ती हुई दिख रही है, क्योंकि INDIA गठबंधन की बैठक में टीएमसी के नेता शामिल नहीं हो रहे हैं। टीएमसी के नेताओं का साफ कहना है कि वो चाहती है कि सदन चले और सदन में हंगामा नहीं किया जाए विपक्ष के सांसदों की तरफ से। वो चाहती है कि जिन मुद्दों पर विपक्ष चर्चा के लिए तैयार है या जिन मुद्दों पर चर्चा चाहता है, सरकार से बातचीत के जरिए या बिजनेस एडवाइजरी कमेटी की मीटिंग के जरिए उन मुद्दों को सामने रखे और उन मुद्दों पर चर्चा के लिए तैयार हो। लेकिन अभी तक जो है INDIA गठबंधन में शामिल दल लगातार अडानी के मुद्दे पर हो या संभल के मुद्दे पर हो या अजमेर शरीफ के मुद्दे पर हो, वो लगातार चर्चा कराने की कोशिश करता रहा है और चर्चा चाहता है कि सरकार की तरफ से इसका जवाब।
ठीक है रमन, ये बड़ी खबर बता देते हैं क्योंकि हंगामा विपक्ष की तरफ से लगातार जारी है। एक बार फिर से कार्यवाही को स्पीकर को रोकना पड़ा है। 12 बजे तक के लिए लोकसभा की कार्यवाही को स्थगित कर दिया गया है। ये देखिए, लगातार पहले दिन से ही ऐसा हो रहा है। रमन बता रहे हैं, पहले दिन अडानी का मुद्दा रहा, फिर संविधान का मुद्दा है, मंदिर मस्जिद का मुद्दा है, तो विपक्ष पूरी प्लानिंग के साथ संसद में पहुंचा हुआ है। रमन
बिल्कुल विपनेश, जिस तरीके से विपक्ष के सांसदों ने rahul gandhi, मल्लिकार्जुन खड़गे की अगुवाई में बैठक की और बैठक में इस मुद्दे पर चर्चा हुई कि संविधान पर चर्चा के लिए वो लोकसभा स्पीकर से मुलाकात करेगा, राज्यसभा के सभापति से मुलाकात करेगा, जो राज्यसभा के सांसद हैं वो मुलाकात करके अपनी बात रखेगा और ये कोशिश करेगा कि संविधान के मुद्दे पर सरकार को चर्चा के लिए लोकसभा स्पीकर और राज्यसभा के सभापति बनाने की कोशिश करें। लेकिन जिस तरीके से बारह बजे तक लोकसभा एडजर्न हुआ है, उससे साफ लग रहा है कि फिलहाल सरकार इस मुद्दे पर कोई फैसला लेने को तैयार नहीं है। सरकार इस मुद्दे से बचना चाह रही है। सरकार को लगता है कि विपक्ष एक रणनीति के तहत जो है ये कोशिश कर रही है कि संविधान पर चर्चा के दौरान उन तमाम मुद्दों पर उन तमाम मुद्दों का वो जिक्र करे जिन मुद्दों पर वो चर्चा चाहती है।
जी, और बिल्कुल ये सरकार की तरफ से आरोप लगाया भी जा रहा है कि विपक्ष एक सोची समझी रणनीति के तहत ऐसा कर रहा है। रमन, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। हम।